Namaskar दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको राजस्थान bstc या pre deled exam 2021 का admit card kaise download करें उसके बारे में आपको बताऊंगा। दोस्तों अगर आप अपने एप्लीकेशन आईडी भूल गए हैं या फिर आपके पास अपना रोल नंबर भी नहीं है तो भी आप आसानी से अपना admit card है वो Download कर सकते हैं। वीडियो के साथ है वो आप बने रहें। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि राजस्थान bstc exam 2021 जिसे pre deled exam के नाम से जाना जाता है, उसकी जो एग्जाम है वो 31 अगस्त को आयोजित होने वाली है। तो ऐसे में डिपार्टमेंट के द्वारा सभी कैंडिडेट के जो admit card हैं वो जारी कर दिए गए। शुरुआत में कैंडिडेट है वो अपने admit card है वो Download नहीं कर पा रहे, तो आपको मैं सीधा तरीका वो बता रहा हूँ। दोस्तों देखिए प्रोसेस तो मैं आपको पीसी की स्क्रीन पर ले जाके आपको दिखा रहा हूं, हालांकि अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है तो भी आप अपने मोबाइल से ये admit card है वो Download कर सकते हैं। अब आपको Download कैसे करना है तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पे जाके सर्च करना है डीएलडी 2021। तो देखिए सबसे ऊपर वेबसाइट आ जाएगी pre D L D dot com। इस वेबसाइट पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे इस वेबसाइट पे आप क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। हालांकि एक फेक वेबसाइट भी चल रही है, उस पर आपको नहीं जाना है, आपको केवल ये डॉट कॉम वाली जो वेबसाइट है इसी पे आपको विजिट करना है। जैसे दोस्तों इसके होम पेज पे आओगे तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड के अंदर आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा प्रिंट admit card. इस लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको दो तीन ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है कैंडिडेट एनी टू डिटेल, यानी आपके पास अपनी खुद की दो जानकारी है तो उससे भी आप अपना admit card है वो Download कर सकते हैं। यदि आपके पास अपनी एप्लीकेशन आईडी और मोबाइल नंबर है तो उससे भी आप अपना admit card Download कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपके पास अपने रोल नंबर और मोबाइल नंबर है तो भी आप अपने admit card है वो Download कर सकते हैं। तो देखिए अगर आपके पास एप्लीकेशन आईडी और मोबाइल नंबर है तो डायरेक्टली आपको इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी एप्लीकेशन आईडी डालनी है और अपने मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है और गेट admit card पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो आसानी से आपका जो admit card है वो Download हो जाएगा। यदि आप एप्लीकेशन आईडी भूल गए हैं और आपके पास रोल नंबर भी नहीं है तब दोस्तों यहाँ पे देखिए जो पहला ऑप्शन है कैंडिडेट एनी टू डिटेल, इस लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप कोई भी अपनी दो जानकारी वो फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन आईडी भी कर सकते हैं, रोल नंबर भी कर सकते हैं, अपना नाम पिता के नाम से भी आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे कोई भी एक नाम है वो लिख रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया अनिल कुमार, मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ राकेश कुमार, जो कि उसके पिता का नाम है। इसके बाद आपको यहाँ पे लिस्ट admit card पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए अनिल नाम से और जिनके पिता का नाम राकेश कुमार है तो उन सभी की डिटेल आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। उनके देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, रोल नंबर है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, ठीक है, और उसकी जो जन्म तिथि है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगी। अगर आपकी यहाँ पे डिटेल मिल जाती है तो आपके नाम के देखिए सबसे फर्स्ट में यहाँ पे व्यू का ऑप्शन है आपको मिल जाता है। इस व्यू वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है।
अब जैसे ही आप व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से आपका ये जो admit card है आपको यहाँ पे दिखाई देगा, जहां पर आपके रोल नंबर भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, अपनी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी और नीचे यहाँ पे देखिए टाइम दे रखा है, वो टाइम भी आपको मिल जाएगा कितने समय से आपकी जो एग्जाम है वो कौन सा आपका सेंटर वो आपको आसानी से यहाँ पे वो मिल जाएगा। अब इस admit card को आपको प्रिंट करना है तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, एक तो देखिए डायरेक्ट प्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है और पीडीएफ में आप इसे सेव है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से अपन प्री डीएलडी या फिर bstc 2021 का admit card है वो Download कर सकते हैं। अगर आपको admit card Download करते समय यदि किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और बताना आज की वीडियो और जानकारी आपको कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर वो कर दीजिएगा। और चैनल पे नए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन है उसे भी आप दबा लेना, ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी आप ऑन कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इसी प्रकार की नई नई जानकारी है वो समय समय पे वो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।